मत्ती रचित सूसमचार सत्ताईसवा अध्याय जब भोर हुई तो सब महायाजकों और लोगों के पुरुनियों ने इश्यू के मार डालने की सम्मती की और उन्होंने उसे बांधा और ले जाकर पिलातुस हाकिम के हाथ में सौप दिया जब उसके पकड़वाने वाले यहुदा ने देखा कि वह दोशी धराया गया है तो वह पच्टाया और वह तीस चांदी के सिक्के महायाजकों और पुरुनियों के पास फेर लाया और कहा मैंने निर्दोशी को घात के लिए पकड़वा कर पाप किया है उन्होंने कहा हमें क्या तू ही जान तब वह उन सिक्कों को मंदिर में फेंक कर चला गया और जाकर अपने आपको ठासी दी महायाजकों ने उन सिक्कों को लेकर कहा इन्हें भंडार में रखना उचित नहीं क्योंकि यह लोहु का दाम है सो उन्होंने सम्मत्ति करके उन सिक्कों से परदेशियों के गारने के लिए कुमार का खेत मोल ले लिया इस कारण वह खेत आज तक लोहु का खेत कहलाता है तब जो वचन यर्मिया भष्ड़क्ता के द्वारा कहा गया था वह पूरा हुआ कि उन्होंने वे तीस सिक्के अर्थात उस ठहराय हुए मूल को जिसे इस्राइल की संतान में से कितनों ने ठहराया था ले लिये और जैसे प्रभु ने मुझे आग्या दी थी वैसे ही उन्हें कुमार के खेत के मूल में दे दिया जब इश्यू हाकिम के सामने खड़ा था तो हाकिम ने उससे पूछा कि क्या तू यहुदियों का राजा है यिश्यू ने उससे कहा तू आप ही कह रहा है जब महायाजक और पुर्णिये उस पर दोश लगा रहे थे तो उसने कुछ उत्तर नहीं दिया इस पर पिलातुस ने उससे कहा क्या तू नहीं सुनता कि ये तेरे विरोध में कितनी गवाईयां दे रहे हैं परन्तु उसने उसको एक बात का भी उत्तर नहीं दिया यहां तक कि हाकिम को बड़ा आश्चर्य हुआ और हाकिम की यह रीती थी कि उस पर्व में लोगों के लिए किसी एक बंधुए को जिसे वे चाहते थे छोड़ देता था उस समय बरब्बा नाम उनहीं में का एक नामी बंधुआ था सो जब वे इखटे हुए तो पिलातूस ने उनसे कहा तुम किसको चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए छोड़ दूँ बरब्बा को या ईश्य को जो मसी कहलाता है क्योंकि वे जानता था कि उन्होंने उसे दाह से पकड़वाया है जब वे न्याई की गदी पर बैठा हुआ था तो उसकी पत्नी ने उसे कहला भेजा कि तु उस धर्मी के मामले में हाथ न डालना क्योंकि मैंने आज स्वप्ण में उसके कारण बहुत दुख उठाया है महायाजकों और पुरनियों ने लोगों को उभारा कि वे बरबा को मांगलें और ईश्यू को नाश कराएं हाकिम ने उससे पूछा कि इन दोनों में से किसको चाहते हो कि तुम्हारे लिए छोड़ दूं उन्हों ने कहा बरबा को पिलातुस ने उनसे पूछा फिर ईश्यू को जो मसी कहलाता है क्या करूं सब ने उससे कहा वे क्रूस पर चढ़ाया जाए। हाकिम ने कहा क्यों उसने क्या बुराई की है परंतु वे उर भी चिल्ला चिल्ला कर कहने लगे वे क्रूस पर चढ़ाया जाए। जब पिलातुस ने देखा कि कुछ बन नहीं पड़ता, परंतु इसके विपरीत हुलड होता जाता है, तो उसने पानी लेकर भीड के सामने अपने हाथ धोए और कहा, मैं इस धर्मी के लोहु से निर्दोश हूँ, तुम ही जानो। सब लोगों ने उत्तर दिया कि इसका लोहु हम पर और हमारे संतान पर हो, इस पर उसने बरब्बा को उनके लिए छोड़ दिया, और ईश्यू को खोड़े लगवा कर सौप दिया, कि क्रूस पर चढ़ाया जाए। तब हाकिम के सिपाहियों ने इश्यू को किले में ले जाकर सारी पल्टन उसके चहूं और इखटी की, और उसके कपले उतार कर उसे किर्मी जी बागा पहनाया, और कांटों का मुकुट गूथ कर उसके सिर पर रखा, और उसके दाएने हाथ में सरकंडा दिया, और उसके आ अब वे उसका ठठा कर चुके तो वे बागा उस पर से उतार कर फिर उसी के कपड़े उसे पहनाए और कुरूस पर चढ़ाने के लिए ले चले। तब उन्होंने उसे कुरूस पर चढ़ाया और चिठियां डाल कर उसके कपड़े बांट लिए और वहां बैठ कर उसका पहरा देने लगे और उसका दोश पत्र उसके सिर के उपर लगाया कि यह यहुदियों का राजा यीश्यू है। अपने आपको तो बचा यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो कुरूस पर से उतरा। इसी रीती से महायाजग भी शास्त्रियों और पुर्णियों समेथ ठठा कर करके कहते थे कि इसने औरों को बचाया और अपने आपको नहीं बचा सकता। यह तो इसराइल का राजा है अब कुरूस पर से उतराए तो हम उस पर विश्वास करें। उसने परमेश्वर पर भरोसा रखा है। यदि वै इसको चाहता है तो अब इसे छुडा ले क्योंकि इसने कहा था कि मैं परमेश्वर का पुत्र हूँ। इसी प्रकार डाकू भी जो उसके साथ कुरूसों पर चढ़ाए गए थे उसकी निंदा करते थे। दो पहर से लेकर तीसरे पहर तक उस सारे देश में अंधेरा चाया रहा। तीसरे पहर के निकट यिश्व ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा एली एली लमा शबक्तनी अर्थात हे मेरे परमेश्वर हे मेरे परमेश्वर तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जो वहां खड़े थे उन में से कितनों ने यह सुनकर कहा वह तो एली आ को पुकारता है। उन में से एक तुरंत दोड़ा और स्पंज लेकर सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया। और उने कहा रह जाओ, देखें एलिया उससे बचाने आता है कि नहीं। तब ईश्वर ने फिर बड़े शब्द से चिला कर प्राण छोड़ दिये। और देखो मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फट कर दो टुकले हो गया। और धर्ती दोल गई और चटाने तलक गई और कब्रें खुल गई और सोय हुए पवित्र लोगों की बहुत लोथें जी उठी और उसके जी उठने के बाद वे कब्रों में से निकल कर पवित्र नगर में गए और बहुतों को दिखाई दिये। तब सुबेदार और जो उसक साथ ईशु का पहरा दे रहे थे। भुईंडोल और जो कुछ हुआ था देखकर अत्यंत डर गए और कहा सचमुच यह परमेश्वर का पुत्र था। वहाँ बहुत सिस्त्रियां जो गलील से ईशु की सेवा करती हुई उसके साथ आई थी, दूर से यह देख रही थी। उन धनी मनुष्य जो आप ही ईशु का चेला था आया, उसने पिलातुस के पास जाकर ईशु की लोथ मांगी। इस पर पिलातुस ने दे देने की आग्या दी। यूसुफ ने लोथ को लेकर उसे उज्जवल चादर में लपेता और उससे अपनी नई कबर में रखा जो उसने चत्तान में खुदवाई थी और कबर के द्वार पर बड़ा पत्था लुड़का कर चला गया और मरियम मगदलीनी और दूसी मरियम वहां कबर के सामने बैठी थी। दूसरे दिन जो तैयारी के दिन के बात का दिन था, महायाजकों और फरीसियों ने पिलातुस के पास एक तीसरे दिन तक कबर की रखवाली की जाए, ऐसा ना हो कि उसके चेले आकर उसे चुरा ले जाएं और लोगों से कहने लगें कि वे मरे हुऊं में से जी उठा है, तब पिछला धोका पहले से भी बुरा होगा। पिलातुस ने उनसे कहा, तुम्हारे पास पहरुए तो हैं, जाओ, अपनी समझ के अनुसा रखवाली करो, सुवे पहरुओं को साथ लेकर गए और पत्थर पर मुहर लगाकर कबर की रखवाली की।